Hello everyone, this is Himani Malik और आप सभी से मुझे आज बड़ी इंपॉर्टेंट सी जानकारी को डिस्कस करना है। आप सभी की क्वेरीज आ रही हैं और हम सभी के दिमाग में कुछ चीजें या क्वेश्चन बने हुए हैं, क्वेश्चन मार्क है सभी के दिमाग में कि EXAM PATTERN क्या होगा, क्या बदलाव किए जाएंगे। इससे पहले भी बिहार टेट हमारे सामने होता था, क्या उसका सिलेबस था, आप सभी उससे रूबरू ऑलरेडी हैं। बट ये जो नई तरीके से जो परीक्षा होने वाली है हमारी, जिसके थ्रू आपको परमानेंट जॉब मिलेगी, इसका EXAM PATTERN क्या रहेगा bihar में, मार्क्स कितने होंगे, पाठ्यक्रम क्या रहेगा, यानी कि सिलेबस की अगर हम बात करें, और इसकी क्लासेस कैसे रहने वाली हैं, ये सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में आज देने वाली हूं, तो ध्यान से समझिएगा एक एक पॉइंट को। सबसे पहले हम बात करते हैं EXAM PATTERN की। तो आपको पता है कि EXAM PATTERN जो हमारा बिहार टेट का होता था वो कैसा था। अभी मैं बिहार सुपर टेट के बारे में आपसे बात कर रही हूँ। जैसे आपको पता है कि हेडमास्टर का एग्जाम हुआ था, ठीक है ना, हेडमास्टर का एग्जाम हुआ था, तो उसकी सिमिलैरिटीज के अकॉर्डिंग हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके का हमारे सामने पैटर्न होगा, EXAM PATTERN क्या होगा। अगर मैं इसके बारे में आपसे बात करती हूँ, EXAM PATTERN marks को साथ में लेके चलते हैं। आपको पता है कि जैसे कि आपको डी ट्रिपल एस बी में दो सेक्शन देखने को मिलते हैं, तो प्रोबेबली यहाँ पे भी दो सेक्शन देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो हुआ वो 75 75 मार्क्स के हिसाब से सब्जेक्ट्स को या सेक्शन को डिवाइड किया गया। जिसमें अगर हम बात करें तो जैसे आपने डी ट्रिपल एस बी में देखा होगा, आपके दो सेक्शन बना दिए जाते हैं। एक हमारा होता है कॉमन वाला, वहां 100 का होता है, तो मुझे जो आप यूं कह सकते हैं कि 150 नंबर का हमें एग्जाम देखने को मिलेगा। उसमें से फर्स्ट जो पॉइंट है हमारा, फर्स्ट पॉइंट पे ये है कि जो आपका एग्जाम जैसे डी ट्रिपल एस बी में 100 नंबर का सेक्शन 1 होता है, यहाँ पे 75 मार्क्स का रहेगा, और सेक्शन 2 भी हमारा क्या रहेगा, 75 मार्क्स का रहेगा। जिसमें आपको पता है जैसे डीएड वगैरह में होता है, डीएलएड वगैरह में होता है, डीएड का जो ये सारी चीजें होती हैं डी ट्रिपल एस बी में जो प्राइमरी को लेकर के बात होती है, डीएड का जितना सिलेबस होता है, बीएड का जितना सिलेबस होता है, ठीक है, वो सारी चीजें, या एक्स वाई जेड जितना पेडागॉजी कॉन्सेप्ट रहता है, या मैं यहाँ पे लिख दूं आपकी भाषा में सीडीपी या बाल मनोविज्ञान या बाल विकास, वो कह सकते हैं। जैसे कि आपको पता है हमारे पास कुछ कॉमन वो भी होते हैं सब्जेक्ट्स। जैसे अगर मैं कुछ सब्जेक्ट्स की बात करूं, पैटर्न में क्या-क्या रह सकता है, सिलेबस क्या रहेगा, अगर हम इसकी बात करें दोनों को मिला करके, तो आप यूं समझ लीजिए कि जितना आपका हिंदी आता है, ठीक है, हिंदी आपका है, इंग्लिश आपका है, ठीक है, क्योंकि ये दोनों भाषा है, आप इनको छोड़ करके आगे नहीं बढ़ेगा एग्जामिनर, ऑब्वियस सी बात है। और यार बहुत सिंपल दिमाग आप लगाइए कि टीचिंग की भर्ती होने जा रही है, आपको शिक्षक बनना है, उन्हें शिक्षक चुनने हैं, तो आपसे ये तो है नहीं कि फिजिकल कराएगा कि दौड़ के दिखाओ, है ना, तो इस तरीके से तो आपका EXAM PATTERN नहीं रहने वाला है, एसएससी का तो सेम टेपेगा नहीं। तो जो आपके एग्जाम्स ऑलरेडी होते हैं टेट के या वैकेंसीज रिगार्डिंग, जो आपको परमानेंट जॉब की गारंटी देते हैं, चाहे हमारा डी ट्रिपल एस बी हो, केवीएस हो या सुपर टेट हो, यूपी में जो होता था, इस तरीके से। तो भाषा बड़े ही कॉमन जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो भी इंक्लूड होंगे आपके। सीडीपी आपको पता है, पेडागॉजी हर किसी में आ रही है और आजकल तो ऐसा ट्रेंड बन गया है कि पेडागॉजी को बढ़ाएंगे ही, कम नहीं करेंगे एक नंबर भी। अगर 30 की आती है कहीं तो 40 की जरूर हो जाएगी, बट 30 मार्क्स की 20 की तो कभी नहीं होगी वो। तो वो चीजों का रोल जो है पेडागॉजी का वो बढ़ता ही जा रहा है। आप किसी भी एग्जाम में उठा के देखिए तो CDP is one of the most important subject in this. अब अगर मैं बात करूं इसके अलावा जैसे जी के जी एस हो गया, ये आपका बड़ा ज्यादा लंबा चौड़ा पार्ट हो जाता है क्योंकि इसमें आप करंट अफेयर्स वगैरह भी शामिल करते हैं, फिर इसमें आप हिस्ट्री भी शामिल करते हैं, पॉलिटी भी शामिल करते हैं, ज्योग्राफी भी शामिल करते हैं, है ना। यानी कि ये सारी की इतिहास, भूगोल, ये सारी की सारी चीजें आपको पढ़नी पड़ती हैं और उसको मिला करके हमारा एक पार्ट बहुत बड़ा तैयार हो जाता है। इसी के अलावा अगर मैं बात करूं आपसे मैथ्स जैसा सब्जेक्ट कि भाई गणित के आपको एटलीस्ट एक जानकारी होनी चाहिए कि आप बच्चे को सारे सब्जेक्ट पढ़ा पाएंगे, तो ये सब्जेक्ट तो आपके किसी भी कीमत पे आउट कर ही नहीं सकता, है ना, किसी भी कीमत पे। माइंड my words, याद रखना मेरे शब्द, ये जितने सब्जेक्ट मैंने लिखे हैं एक भी इसमें से हटेगा नहीं। हाँ, हम ये जरूर कह सकते हैं अगर मैं संस्कृत जैसे सब्जेक्ट की बात करूं तो संस्कृत के लिए हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, किसको शामिल करते हैं कि नहीं करते हैं, क्या रहता है क्या नहीं रहता है, इस पे बात की बात है। बट इतना आप थोड़ा सा ना सीरियस जो कैंडिडेट्स होते हैं वो अपनी तैयारी में बड़ी जल्दी लग जाते हैं। और अगर मैं वैकेंसीज को लेकर के बात करूं तो ये सभी को पता है कि कितनी वैकेंट सीट्स हैं हमारे पास, और नया सत्र आने के बाद तो वो चीजें बढ़कर ही आएंगी, तो क-, घटेंगी तो नहीं। तो अगर हम अंदेशा लगा रहे हैं आ, कुछ करीब आ, 1.5 लाख के आसपास भी अगर नहीं आती हैं तो एक बीस भी अगर आ गई तो आप यूं समझ लीजिए कि हर दो बच्चे में से एक बच्चे की सीट फिक्स हो जाएगी। और याद रखिए यूपी में ऐसा पहले भी हुआ है, शिक्षा मित्र जो होते हैं कि आपने सीटेट क्वालिफाई कर लिया फिर आपको कहीं जॉब मिली है, कहीं ना कहीं बहुत सारे हरियाणा में कुछ केसेस मिल जाएंगे, यूपी में मिल जाएंगे जो उनको 10 साल बाद प्रॉब्लम हो रही है, किसी को 8 साल बाद प्रॉब्लम हो रही है। अगर आप इन सारे झंझटों से छुटकारा चाहते हैं और आपको शांति में एक नौकरी चाहिए जिंदगी के लिए, सरकारी नौकरी, तो उसका ये मौका है, क्योंकि इसके बाद चुनाव हो जाएंगे, चुनाव के बाद हमें दूसरी बार ये वैकेंसीज देखने को कब मिलेंगी तो हमें भी नहीं पता है। केवीएस का हाल देख लीजिए, सुपर टेट का देख लीजिए, तो आपके पास ये बहुत बड़ा मौका है और इसको हाथ से जाने भी नहीं देना है। तो हमें करना क्या है, हमें तैयारी करनी है ताकि हमारी इन सारी भर्तियों में हमारा चयन हो जाए। और 1,20,000 के आसपास अगर वैकेंसीज आती हैं तो ये इतना बड़ा एक नंबर है वैकेंसी का, ये आपको बहुत कम जगह देखने को मिलेगा। और जब भी पैटर्न बदले, एग्जाम बदले या नया एग्जाम आए, वो मौका बड़ा अच्छा होता है स्टूडेंट के लिए अपने भविष्य को बनाने का।
हर पर्सपेक्टिव से। तो आप समझ जाइएगा कि ये तैयारी का टाइम है, इसकी फ्री क्लासेस शुरू हो रही हैं आज से ही, रात आठ बजे से मिलेंगी आपको bihar सातवें चरण की या बिहार सुपर टेट की क्लासेस। तो बिल्कुल जुड़ना नहीं भूलना है। सीडीपी बाय हिमानी मलिक के नाम से क्लासेस चलेंगी मेरी सीडीपी की, वहां मैं आपको पूरी फ्री तैयारी कराऊंगी, कंटेंट विद सारा एनालिसिस। अब अगर मैं आपसे बात करूं बहुत एक छोटी सी कि मैम हमें हेल्प कैसे मिलेगी, हम नई नई अपडेट्स तक कैसे रहेंगे, हमें ऑथेंटिक जानकारी कैसे मिलेगी, हमें क्विज कहाँ मिलेगी, क्वेश्चन कहाँ मिलेंगे, तो इन सारी समस्याओं का भी समाधान हमारे पास है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा और पीडीएफ कहाँ मिलेगी तो वो सब कुछ मिल जाएगा। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के एक लिंक दिया हुआ है और या कमेंट में भी पिन हो जाएगा लिंक, उस पर क्लिक करके आप एक ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। उसमें फ्री आपको कुछ चीजों पे एक्सेस मिल जाएगा जो आपकी तैयारी को बूस्टअप करेगा और आपके सपनों की नौकरी तक आपको लेकर के जाने में मदद करेगा। आपका सहायक बन सकता है कोई, आपको रिजल्ट लाकर कोई नहीं देगा जब तक आप मेहनत खुद से नहीं करेंगे। तो अगर आप तैयार हैं हमारे साथ कदम से कदम मिलाने के लिए तो चैनल को अभी से फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लिंक पे जाके आप डाउनलोड कर लीजिएगा, आपको पीडीएफ वगैरह भी मिल जाएंगी। और इसी के साथ साथ आप फ्री क्लास के लिए रोज रात आठ बजे सीडीपी के लिए बने रहिएगा। बाकी क्लास भी आपकी शुरू हो रही हैं तो अपडेट रहिएगा चैनल पे। Thank you so much, tata, bye bye, take care, खुश रहें।